नमस्कार दोस्तों, all Hindi idea YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, यदि आपका bank account Punjab National Bank में है और अगर आप इंटरनेट बैंकिंग के ज़रिए किसी को भी पेमेंट ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। जो मैं आपको तरीका बताने वाला हूं उससे आप तुरंत ही नेट बैंकिंग से दूसरे के bank account में तुरंत पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं और सबसे आसान तरीका इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों, वीडियो को शुरू करें उससे पहले आपको बता दें कि यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कर दीजिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को दबा दीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि इसी प्रकार की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहे।
दोस्तों, उसके बाद में आपको पी एन बी वन को ओपन कर लेना है और यहाँ पर ट्रांसफ़र का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद में यहाँ पर तीन ऑप्शन आएगा, रेगुलर ट्रांसफ़र, क्विक ट्रांसफ़र और इंडो नेपाल। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर रेगुलर ट्रांसफ़र वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, फिर आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर एक और ऑप्शन आएगा सेल्फ का, यानी आपका bank account Punjab National Bank में है और उसमें दो bank account खुला रखे आपने, तो आप अपने एक bank account से दूसरे bank account में पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और यहाँ पर सेकंड वाला ऑप्शन है वो विदिन का है। अगर आपका bank account Punjab National Bank का है और जिसको भी आप पेमेंट कर रहे हैं वो भी Punjab National Bank का है, तो आपको यहाँ पर विदिन वाला सेलेक्ट करना है। उसके लिए क्या करना होगा, आपको यहाँ पर सेलेक्ट पे पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको बेनिफिशरी ऐड करना होगा। तो उसके लिए आपको यहाँ पर इस प्लस वाला आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पर उसका अकाउंट नंबर डालना है, ऐड पे क्लिक करना है। उसके बाद में बेनिफिशरी ऐड हो जाएगा। उसके बाद में आप उसको पेमेंट कर सकते हैं। बेनिफिशरी ऐड करने के बाद में आपको दो घंटा वेट करना होगा, उसके बाद ही उस पर आप कभी भी जितना चाहे उतना पेमेंट ट्रांसफ़र कर पाएंगे। उसके बाद में तीसरा जो ऑप्शन है वो अदर वाला ऑप्शन है, यानी अगर आप आपका जो पीएनबी का अकाउंट है और दूसरे का किसी का भी हो, आईसीसी, एसबीआई, एचडीएफसी किसी का भी bank account हो, तो आपको अदर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इससे आप किसी को भी पेमेंट कर सकते हैं। उसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पर सेलेक्ट पे पर ही क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको एक बेनिफिशरी ऐड करना होगा, उसके लिए आपको प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको उसका निकनेम डाल देना है, यानी उसका जो भी नाम है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। यहाँ पे उसका bank account में पूरा नाम जो भी है वो आपको यहाँ पे डालना है। फिर आपको यहाँ पर अकाउंट नंबर डाल देना है, अगेन आपको दोबारा अकाउंट नंबर डालना है। फिर आपको यहाँ पर आईएफएससी कोड डाल देना है, उसके बैंक का जिसको आप पैसा ट्रांसफ़र कर रहे हैं उसके बैंक का आईएफएससी कोड डालना है। फिर उसका एड्रेस डाल देना है। और यहाँ पर आप लिमिट सेट कर सकते हो कि जैसे कि मैं यहाँ पर दस हज़ार दस हज़ार रुपये अगर मैं यहाँ पर लिमिट सेट कर लेता हूँ तो यानी मैं दस हज़ार होने के बाद में उसको ज़्यादा पैसा ट्रांसफ़र नहीं कर पाऊँगा। और यहाँ पर आप नंबर ऑफ़ ट्रांजैक्शन डाल सकते हो कि आप उसको पाँच ट्रांजैक्शन ही करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप पाँच ट्रांजैक्शन डाल सकते हैं। इस लिमिट और ट्रांजैक्शन को आप बाद में एडिट भी कर सकते हैं और इस बेनिफिशरी को आप बाद में डिलीट भी कर सकते हैं। तो जो भी आपको सही लगता है वो यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ से मैं सारी डिटेल है वो फिल कर देता हूँ।
तो यहाँ पे आपको सारे डिटेल सबमिट कर देनी, जैसे आईएफएससी कोड डालेंगे उसका जो भी बैंक होगा वो यहाँ पर शो करेगा और उसकी ब्रांच भी आपको यहाँ पर बता देगा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर मैंने सिक्योरिटी के हिसाब से ब्लर कर रखा है, तो जो कि मैं आपको नहीं दिखा सकता। उसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पर इसको एक्सेप्ट कर लेना है और यहाँ पर एड पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद में दोबारा आप इस डिटेल को चेक कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर आपको ऐड का ऑप्शन मिलेगा, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक कर लेते हैं उसके बाद में यहाँ पर आपको ट्रांजैक्शन पासवर्ड डाल देना है। ट्रांजैक्शन पासवर्ड डाल डालने के बाद में यहाँ पर आपको कंफर्म पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद में आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, तो वो यहाँ पर आपको सबमिट कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको कंफर्म पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद में जो आपकी बेनिफिशियरी है वो ऐड हो चुकी है। दो घंटे तक आपको इंतजार करना होगा। दो घंटे के बाद में आप इस पर किसी को भी पेमेंट कर सकते हैं। तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। दो घंटे वेट करने के बाद में फिर आपको यहाँ पर ट्रांसफर पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको रेगुलर ट्रांसफर पे क्लिक करना है, फिर आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर अदर्स पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको सेलेक्ट पे पे क्लिक कर लेना है। जो भी आपने बेनिफिशियरी ऐड किया वो यहाँ पे शो करेगा। उसके बाद में इस पर क्लिक कर लीजिए और आपको तुरंत पैसे ट्रांसफर करने के लिए आपको क्या करना है, I am P S पे ही आपको टिक रखना है, जिससे कि आप जिसे भी पेमेंट कर रहे हैं तुरंत ही उसके bank account में पैसा ट्रांसफर हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर आपको अमाउंट डाल देना है, कितना आप पैसा ट्रांसफर करना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं डेमो के लिए हंड्रेड रुपीज़ डाल रहा हूँ अभी, और यहाँ पर आप कोई भी रिमार्क डाल सकते हैं, डाल दीजिए। उसके बाद में यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद में कौन से bank account में ट्रांसफर हो रहा है एक बार आप दोबारा से इसकी डिटेल चेक कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर आपको कंफर्म का ऑप्शन मिलेगा, तो इसके ऊपर आप क्लिक कर लीजिए। उसके बाद में आपसे ट्रांजैक्शन पासवर्ड पूछेगा, तो वो आप यहाँ पर डाल दीजिए। उसके बाद में आपको यहाँ पर कंफर्म पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद में आपके नंबर पे एक वन टाइम ओटीपी आएगा, वो आपको यहाँ पर सबमिट करना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको कंफर्म पे क्लिक कर लेना है और आपका जो पेमेंट है, जिसके भी account में आपने पेमेंट ट्रांसफर किया वो सक्सेसफुल हो चुका है और तुरंत ही उसके bank account में पैसा ट्रांसफर हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आप किसी भी bank account में PNB net banking के जरिए पेमेंट ट्रांसफर कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा।